हेलो गाइस, मैं Rachnasatoriya अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही यमी यमी पिज़्ज़ा, जो 10 मिनट के अंदर घर पर बनाकर हम तैयार कर सकते हैं। बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आता है। आजकल बच्चों को बाहर की खाने की चीज़ें का बहुत मन करता है और सभी मदर्स इसको घर पर बहुत आसानी से बना सकते हैं और बहुत ही जल्दी बनकर ये पिज़्ज़ा हमारा तैयार हो जाता है। और इसको हम ओनली 1 कप मैदा से बनाएंगे। तो और इसमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी वो देख लेते हैं। सबसे पहले एक बाउल लेंगे, उसमें 1 कप मैदा डालेंगे और आधा कप दही डालेंगे इसके अंदर। ये देखिए, इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब इसमें आधा कप लस्सी डालेंगे और लस्सी डालने के बाद इसको बिना लम्स के हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद के अनुसार, एक चौथाई छोटी चम्मच चीनी, और ये बेकिंग पाउडर मैं ले रही हूँ आधी छोटी चम्मच, और बेकिंग सोडा भी आप ले सकते हैं अगर आपके पास है, एक चुटकी बेकिंग सोडा। और इन सबको हम मिक्स कर देंगे अच्छे से। ये देखिए इस तरीके की कंसिस्टेंसी हमें इस बैटर की चाहिए। अब एक लेंगे पैन और उसके अंदर हम बटर का यूज़ करेंगे। इस बटर को इस तरीके से चारों साइड फैला देंगे और इसके अंदर ये बैटर डाल देंगे। ये देखिए जो हमने मैदा का तैयार किया था, और इसको अच्छे तरीके से गोल फैला देंगे। ये देखिए चम्मच की सहायता से हम इस तरीके से इसको अच्छे तरीके से गोल गोल कर देंगे। ये देखिए, याद रखना है गैस को हमें मीडियम पर ही रखना है और इसको ढक देंगे। ये देखिए 4 मिनट बाद हम देखेंगे ये हमारा बेस बनकर रेडी हो गया है। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अभी हम एक प्लेट लेंगे और इसके ऊपर इस तरीके से उल्टी रख देंगे और हमारे पिज़्ज़ा के बेस को पलट लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए कितना अच्छा हमारा पिज़्ज़ा का बेस बनकर रेडी हो गया है। ये देखिए अभी हम नीचे की साइड से और इस तरीके से हम पिज़्ज़ा को दोबारा से पैन के अंदर डालेंगे। ये देखिए गैस को या तो आप ऑफ कर दीजिए या बिल्कुल सिम पर कर दीजिए। अभी अगर आपके पास pizza sauce है तो अच्छा है, अदरवाइज़ आप pizza sauce घर पे भी बना सकते हैं। देखिए मैं ले रही हूँ टमाटो सॉस या टमाटो केचप भी आप ले सकते हैं।
इसके अंदर आप रेड चिल्ली सॉस भी ऐड कर सकते हैं, अगर तीखा बहुत ज़्यादा खाना पसंद करते हो। मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ कुछ ओरेगैनो और तीखा के लिए मैं यूज़ करूँगी इसके अंदर चिल्ली फ्लेक्स। ये देखिए, ये ओरेगैनो मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ अभी। आप दो तीन पाउच ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से। और ये मैं दो तीन लहसुन की कली ली है जो क्रश कर ले या कस ले इनको या फिर अच्छे से छोटे छोटे टुकड़ों में काट ले। ये मैं चिली फ्लेक्स ले रही हूँ। इनको अच्छे तरीके से मिक्स कर दीजिए और ये हमारा पिज़्ज़ा सॉस बनकर रेडी हो गया है। अब हम बेस के ऊपर पिज़्ज़ा सॉस लगाएँगे। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से हम पूरे पिज़्ज़ा के बेस पर सॉस लगा लेंगे अच्छे तरीके से। ये देखिए पिज़्ज़ा सॉस लगाने के बाद हम लेंगे ये चीज़, मोज़रेला चीज़ का आप यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए इसको भी अच्छे तरीके से हम पूरे पिज़्ज़ा बेस के ऊपर अच्छे तरीके से रख लेंगे। ये देखिए अब हम लेंगे कुछ सब्ज़ी। ये शिमला मिर्च, पनीर के क्यूब है, टमाटर है और Onion. Onion को इस तरीके से ऐसे हम निकाल लेंगे एक एक क्यूब को। ये देखिए अभी हम सबसे पहले प्याज रखेंगे, टमाटर रखेंगे, शिमला मिर्च रखेंगे। ये देखिए आप चाहे तो स्वीट कॉर्न ले सकते हैं और शिमला मिर्च आप अपने अनुसार जो आप खाना पसंद करते हैं वो ले सकते हैं। रेड शिमला मिर्च ले सकते हैं, येलो शिमला मिर्च ले सकते हैं, स्वीट कॉर्न डाल सकते हैं। ये मैं पनीर के क्यूब लगा रही हूँ। टमाटर के स्लाइस जो हमने इस तरीके से लंबे भाग में काट के रखे हैं, इस तरीके से आप अपने मनपसंद सब्जी के हिसाब से भी आप इसको रख सकते हैं। अभी इसमें डालेंगे हम ओरेगैनो। ये देखिए चिल्ली फ्लेक्स डालेंगे हम इसके अंदर। ये देखिए आप अपने अनुसार चिल्ली फ्लेक्स और ओरेगैनो इसके अंदर डाल सकते हैं। ये मैंने कुछ काली मिर्च ली है जो क्रश करके ले लिया। आप काली मिर्च का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके अंदर इस तरीके से हम डाल देंगे काली मिर्च को।
ये हमारी पिज़्ज़ा की टॉपिंग्स तैयार हो गई है और अब हम इसको ढककर तीन चार मिनट के लिए रख देंगे। तीन चार मिनट के बाद हम इसको देखेंगे। ये देखिए, आहा, कितना अच्छा हमारा पिज़्ज़ा बनकर रेडी हुआ है। बहुत ही यम्मी लग रहा है। ये देखिए, नीचे का बेस भी हमारा बिल्कुल अच्छे से सिक गया है और अब हम इसको एक प्लेट के अंदर निकालेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम इस प्लेट के अंदर इन, इसको बहुत ही आराम से हम इसको इस तरीके से निकालेंगे। अगर गाइज आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो तो like, comment, share and subscribe कीजिए। अपने घर पर ज़रूर बनाइए क्योंकि ये बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। मिलते हैं नई recipe के साथ में।